नमस्कार दोस्तों, दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी congress के नेता राहुल_गाँधी के समर्थन में खड़े हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, संसद में आज आर पार की लड़ाई का दिन आ चुका है। जी हां दोस्तों, लोकसभा में आज पेश हो चुका है दिल्ली अध्यादेश वाला बिल। अमित_शाह ने संसद के अंदर पेश किया है। विपक्ष बोला पहले मणिपुर पर हो चर्चा, ये सरकार तानाशाही कर रही है। आगे खबर आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, संसद में दिल्ली अध्यादेश से संबंधित विधेयक लाने के बाद अब यहां पर भारत राष्ट्र समिति ने अपने सांसदों को संसद में उपस्थित रहने के लिए व्हिप जारी कर दिया है। दरअसल बताते चलें, ये बिल लोकसभा से तो आसानी से भाजपा सरकार पास करवा लेगी, लेकिन राज्यसभा के अंदर उसके सामने भी मुश्किलें हैं, क्योंकि राज्यसभा में ना तो सत्ता पक्ष के पास बहुमत है और ना ही विपक्ष के पास। और वहीं दूसरी तरफ दिल्ली विधेयक पेश हो चुका है और सब उपस्थित रहे, विरोध करेंगे पार्टी सांसदों को। आम आदमी पार्टी ने भी व्हिप जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि 4 अगस्त तक सदन में सभी सांसदों को उपस्थित रहना है, जिसके लिए 3 लाइन का व्हिप जारी किया गया है। congress पार्टी ने भी अपने सांसदों को व्हिप जारी कर दिया है, यानी कि अब जबरदस्त हंगामा देखने को मिलेगा इस पूरे मामले को लेकर के संसद के अंदर। दोस्तों ये यहां पर इस समय की बेहद बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, दिल्ली में सुबह 4 बजे अचानक से आजादपुर मंडी पहुंचे राहुल_गाँधी, सब्जियों के पूछे भाव तो चौंक गए और घेरा है केंद्र सरकार को। congress के नेता राहुल_गाँधी लगातार आम जनता की आवाज को सुनते हैं, ना कि अपने मन की बात कहते हैं। congress के नेता राहुल_गाँधी अचानक से सुबह 4 बजे दिल्ली की आजादपुर मंडी पहुंचे। अचानक राहुल_गाँधी को आजादपुर मंडी में देख करके लोग चौंक गए। राहुल_गाँधी ने आजादपुर मंडी में सब्जी विक्रेताओं और व्यापारियों से बातचीत की है, उनसे सब्जियों के बढ़ते हुए दामों को लेकर के भी बातचीत की है, जिसका वीडियो भी राहुल_गाँधी ने ट्विटर पर जारी किया है। और इस दौरान राहुल_गाँधी ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर जमकर के निशाना साधा है सब्जियों के बढ़ते हुए दामों को लेकर के। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि राहुल_गाँधी ने जबरदस्त तरीके से घेरा है केंद्र सरकार को। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप लोग भी राहुल_गाँधी के समर्थन में हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
congress पार्टी की विधानसभा चुनावों को लेकर के नई टीम तैयार हो चुकी है। कांग्रेस में नई नियुक्ति देखने को मिली है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के लिए वरिष्ठ पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए हैं। जी हां दोस्तों, खबर आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस पार्टी ने काफी बड़ी घोषणा की है। कांग्रेस के संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा है कि आगामी विधानसभा चुनावों के मद्देनजर अपने वरिष्ठ नेता मधुसूदन मिस्त्री को राजस्थान, रणदीप सिंह सुरजेवाला को मध्य प्रदेश, प्रीतम सिंह को छत्तीसगढ़ और दीपा दास मुंशी को तेलंगाना के लिए वरिष्ठ पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है। बताते चले, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने चुनाव पर्यवेक्षकों की नियुक्ति की है। नियुक्त किए गए पर्यवेक्षक संबंधित राज्यों में चुनाव की तैयारियों की निगरानी करेंगे। इन पांच राज्यों में इस साल के आखिर में विधानसभा के चुनाव होने हैं। ये यहाँ पर खबर सामने निकल के आई है दोस्तों। अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। राहुल गांधी के मामले में नया मोड़ आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट में पूर्णेश मोदी ने दाखिल किया है हलफनामा। जी हां दोस्तों, क्या कुछ खबर आ रही है बताते चलें। भाजपा के नेता पूर्णेश मोदी ने सुप्रीम कोर्ट से राहुल गांधी की उस अपील को खारिज करने का आग्रह किया है जिसमें कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने आपराधिक मानहानि के एक मामले में अपनी दोष सिद्धि पर रोक लगाने का आग्रह किया है। पूर्णेश मोदी ने कहा है कि राहुल गांधी ने मोदी उपनाम वाले सभी लोगों को, खासकर गुजरात के मोद वणिक जाति से संबंधित लोगों का अपमान किया। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि अपना हलफनामा दाखिल किया है पूर्णेश मोदी ने सुप्रीम कोर्ट में। दरअसल दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी की याचिका पर पूर्णेश मोदी और राज्य की भाजपा सरकार से जवाब तलब किया था और अब देख सकते हैं कि पूर्णेश मोदी भागे भागे पहुंचे हैं सुप्रीम कोर्ट और अपना हलफनामा दाखिल किया है। 4 अगस्त को राहुल गांधी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है और वहीं अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से पूरा भरोसा दिया गया है कि राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट से न्याय जरूर मिलेगा, उनकी सजा पर रोक लगेगी और एक बार वो फिर से संसद में जरूर पहुंचेंगे। ये यहाँ पर खबर है दोस्तों। इसके साथ ही एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। संसद के अंदर जबरदस्त हंगामा देखने को मिल रहा है दोस्तों। जी हां दोस्तों, आज संसद में दिल्ली अध्यादेश से संबंधित बिल पेश किया गया। इस दौरान तमाम सांसदों ने लोकसभा से वॉकआउट कर दिया और वहीं अब आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह की तरफ से बेहद ही बड़ा बयान सामने निकल के आया है। संजय सिंह ने कहा, राज्यसभा में इस बिल को गिरा देंगे। संजय सिंह ने पूरे मामले पर कहा है कि वह और उनकी पार्टी के साथ में अन्य विपक्षी दलों के पास राज्यसभा में पर्याप्त संख्या बल है, लिहाजा वह वहाँ से यह बिल पास नहीं होने देंगे किसी भी कीमत पर। संजय सिंह ने आगे कहा है कि यह बिल असंवैधानिक है क्योंकि इस बिल से दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री के अधिकार छीने जा रहे हैं। ये तो पूरी तरह से तानाशाही देखने को मिल रही है, कहना है संजय सिंह का। और उन्होंने काफ़ी चौंकाने वाला दावा किया है और कहा है कि उन्होंने और संयुक्त विपक्ष ने राज्यसभा के अंदर संख्या बल जुटा लिया है। इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर बताते चलें, झारखंड विधानसभा से बेहद ही चौंकाने वाली खबर सामने निकल के आ रही है। बीजेपी को हंगामा करना भारी पड़ गया है। जी हां दोस्तों, मार्शलों ने बीजेपी के विधायकों को उठा करके बाहर फेंका। मानसून सत्र का तीसरा दिन है। प्रश्नकाल के बीच वेल में बीजेपी विधायक हंगामा कर रहे थे, जिस पर कार्रवाई देखने को मिली है। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा है जो कि 28 जुलाई को शुरू हुआ। यह सत्र 4 अगस्त तक चलेगा। बताते चलें, प्रश्नकाल के बीच ही बीजेपी विधायक को यहां पर विरोध प्रदर्शन करने लगे और जमकर के हंगामा किया वेल में जाकर के, जिसके बाद देख सकते हैं कि स्पीकर ने सभी विधायकों पर कार्रवाई कर दी है। इसके साथ ही दोस्तों एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। लालू यादव पर ईडी ने कर दी है बड़ी कार्रवाई। जी हां दोस्तों, लोकसभा के चुनाव से पहले जैसा कि अंदेशा लगाया जा रहा था कि ईडी और सीबीआई जैसी एजेंसियां काफी एक्टिव नजर आएंगी और अब वैसा ही होता हुआ भी दिख रहा है। हाल ही में केंद्र सरकार ने 45 दिनों का यहां पर सेवा विस्तार दिया है ईडी के प्रमुख को, जिसके बाद यहां पर माना जा रहा था कि विपक्षी नेताओं पर ताबड़तोड़ कार्रवाई की जाएगी इन दिनों में, क्योंकि लोकसभा का चुनाव भी नजदीक है। इसी क्रम में खबर आ रही है कि लालू यादव के परिवार से जुड़ी संपत्तियां जब्त की गई हैं। नौकरी के बदले कथित जमीन घोटाले मामले में ईडी ने कार्रवाई की है। तो ये तो एक मामला था जो कि बिहार से आया, वहीं दूसरी तरफ झारखंड से भी खबर आ रही है जहां पर हेमंत सोरेन की सरकार है, वहां पर भी ईडी एक्टिव हो चुकी है और कारोबारी विष्णु अग्रवाल को गिरफ्तार किया गया है। यानी कि कुल मिलाकर के देख सकते हैं कि विपक्षी राज्यों में अब एजेंसियां एक्टिव हो चुकी हैं और विपक्ष लगातार तमाम मुद्दों को लेकर के हमलावर है केंद्र सरकार पर। इस समय के दोस्तों आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये खबरें पसंद आई हो, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी इन सभी बड़ी खबरों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।